एक जोसेफ हान नम के सद्गुरुस है जिन्होंने बॉबी फिशर के फिवरेट गेम्स इसके उपर एक आर्टिकल नेट पे लिखा है जिसका संदर्ब लेके मैंने वीडियो बनाए बॉबी फिशर का कहना था जो सामने दिखा है कि एफ़ोर बेस बैट टेस्ट रॉबर्ट फिशर मने बॉबी फिशर तो सबसे अच्छी मुझ जो है फिर्स्ट वो एफ़ोर बॉबी फिशर को लगती थी और ज्यादा दर गेम उन्होंने इफ़ोर से स्टार्ट करके खेले एक वर्ड चैंपियन लास्कर थे उनके भी ऐसी सलाई थी कि हमने अधर एफ़ोर या डिफ़ोर से गेम चालू करना चाहिए तो यह हो गई एफ़ोर इसके बाद जो ओपनिंग सबसे उनका फेरेट था वो था रॉय लोपेज और उसमें एक्सचेंज वेरेशन जिसके मूज़ होती है एफ़ोर एफ़ाई है नाइट एफ त्री नाइट सी सिक्स बिशब बीफ है अला कि ब्लैक इसके उपर क्या खेलता है इसके उपर डिपेंड करता है काफे ओपनिंग लेकिन उनका फेरेट था हो सके तो वो रॉय लोपेज और एक्सचेंज वेरेशन खेलते थे डी क्रोस इसक्स कैसल एफ इफ सिक्स डी फोर एक्रोडी कॉर और क्विन क्रोस डी फोर यह उनकी फेरेट चाले थी दूसरा है इसमें एक फीशर सुजीन आटक से फेमस है E4, C5 C5 मतलब सिसीलियन हो गया Knight F3 D6 D4 C crawl D4 टीपिकल सिसीलियन के चाले Knight F6 Knight C3 A6 और Bishop C4 पर लाते थे और Bishop C4 इनकी फेवरेट मूँ थी जिसको Fischer सुजीन आटक ऐसे बोलते और Lipnis की अटक भी इसको बोलते एक्चुली इस यह बुक में इसको Lipnis की आटक नाम से रेकॉर्ड किया गया है तो इनका फेवरेट अटक था अभी दूसरा उनका सिसिलियन में था कि किंग्ज इंडियन आटक से खेलते थे थे तो इसका एक पूरा गेम मेरे पास है वो हम लोग देखेंगे E4 C5 सिसिलियन Knight F3 E6 D3 Knight C6 यह वोदा है सिसिलियन Kings इंडियन आटक इंडियन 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 आटक G3 अब नॉर्मली जो इंडियन इंडियन आटक रहे थे उसमें Fiancetto किया जाता है यह Pawn उपर लिया जाता है और यह Bishop यहां पे G2 पे लाएंगे Black भी खेलना है तो Fiancetto करेगा Black ने भी G6 पे लाके Fiancetto मतलब करने वाला है इसने किया बिशब जी टू बिशब जी सेवन डबल प्यांचेट हो दोनों ने प्यांचेट हो गया वाइट कैसल नाइट एसेवन रुक एसेवन रुक एवन डी शिक्स c3 कैसल ब्लैक ने गया d4 ccd4 ccd4 d5 e5 bishop d7 knight c3, rook c8, bishop f4, knight a5, rook c1, b5, a3, b4, knight e2, bishop b5, queen d2, knight c6, g4, a5, knight g3, अभी इन्होंने क्या किया कि काले के लड़ो को पूरा queen side पे थोड़ा जखड के ऐसे रखा है और अपना attack, white का यहां से चालू किया, आपने मोरे king की तरफ लेने शुरू कर दिये, queen b6, h4, knight b8, ज्यादा देखो queen side काला के लड़ो के लड़ों इन्होंने आपने, बहुत सारे मोरे king side को लेकर है, bishop h6, अब यह जो फियान चेड़ों करते तो, aim खेलाडू का प्रतिस पर दिखाए से रहता है कि यह उन्ड को मार दे, तो इसलिए इन्होंने के अपने उनको queen के protection पे यहां पे लेके h6 के उपर, ताकि वो मार देगा नहीं तो यह सपेद मार देगा, knight to d7, queen to g5, यह knight hanging मिल रहा है दर, इसके लिए queen लाएके इसको मारने के लिए, rook cross c1, rook cross c1, bishop cross h6, queen cross h6, rook c8, यह एको Robert Fischer और pan no करके कोई player है, उनके बीच में हुआ है, rook cross c8, knight cross c8, h5, queen d8, अभी यह अपने मोरे राजा की तरफ लेना चाहते है, लेकिन पूर attempt है, उसका भी, knight g5, knight f6, bishop e4, अब यह bishop, इन्होंने यहां पे लाया, देको, sacrifice हो जाते है, pawn से, सीधा pawn के सामने रख दिया, मैं ऐसा गलती से बहुत बार करता हूं, लेकिने, Robert Fischer ने, गलती से नहीं किया है, पहले हम यह देखते हैं, अगर black इसको मार देता है, तो क्या होता है, फिर वापिस यहां पे आते हैं, D x e4, knight x e4, knight x e4, knight x e4, knight x e4, f5, knight c6, king f7, queen x h7, king f8, queen g8 check, king e7, queen g7 checkmate, ऐसे checkmate हो जाता है, मतलब हो उनको जल्दी, बहुत सारी मुझे, उनको फटपट ध्यान में आते हैं, और black को भी याद आई कि ऐसे हो सकता है, इसलिए इसने, ए बीशप को मारा नहीं, तो knight x h7, knight x h7, h x g6, f x g6, bishop x g6, knight x g5, अब इतना powerful attack हो गए, black के उपर, बचना भी मुश्किल है, knight x h5, मेट कैसा कर दे, वो देखने जैसी चीज़ है, knight f3, इसने check दिया, king g2, knight h4, फिर से check हो गया, king g3, और इसने एक मोरे को मार दिया, चलो, bishop को उड़ा दिया, knight f6 check, king f7, queen h7 check, king f8, और queen g8 and checkmate हो गया, तो इस तरह से इन्होंने, थोड़ा उसको, black को queen के साइड पे, खेलने दिया, और, खुद फिर king के साइड से attack करके, गेम जीता, और kings indian attack है, इनका बहुत favorite opening है, फिर से king indian की move देखते है, e4, c5, knight f3, e6, d3, knight c6, अभी ऐसा है कि सामने वाला d4, यह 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 भी e4 वाला और एक है, आँ, फिशर का, ने, ने, यह बरबर है कि यह, सामने वाले ने e4 के लाए, सफेद वाले ने, bobby fischer यहाँ पे black है, तो वो क्या के लेंगे, तो sicilian ज़्यादा prefer करते है, और सिसिलन में, knight f3, d6, d4, c4, d4, knight c4, knight f6, knight c3, और a6, हाँ, तो यह सिसिलन नाजडॉफ हो गाया, मनला नाजडॉफ सिसिलन ज़्यादा उप्रिफर करते है, करते थे, I mean, यहाँ पे, वो black से खेल रहे है, सामने वाले ने e4 खेला, और अगर वो black से खेल ज़्यादा, सामने वाले अगर d4 खेलता है, तो वो king indian defense prefer करते है, जिसकी moods होते है, एन f6, गोडा यहाँ पे लाते, थे c4, g6, knight c3, bishop g7, e4, और d6, सफेद के तीनों पॉन्दे को सामने आ गए है, और इसने d6 लिया, इसको, kings indian defense बोलते हैं, तो वो फ्रिपर करते थे, d4 के लिए, तो इससरे से इनके यह favorite games थी और, मैं भी बहुत सारे student को कहता हूँ कि, e4 से खेले, e4 से खेले, मैंने अभी तक जितने गेम खेले, लगबग मतलब white लेकर मैंने 1200 के उपर गेम खेले, वो सारे मैंने e4 से start के, कोई भी गेम, मैं कोई expert नहीं हूँ, chase player, लेकिन मैं हमेशा e4 से ही चालू करता, अभी धीरे-धीरे मैं सोच रहा हूँ कि मैं d4 पे जाओं, तो e4 के से अब कुछ खेलता है नहीं, तो देखने के लिए धन्यवाद देखते रहे, रुपया सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो रुपया सब्सक्राइब कीजिए,